हेलो दोस्तों, Study Glows में आपका स्वागत है। तो भैया परसों हमने एक नया इनिशिएटिव स्टार्ट किया था, important schemes for UPSC and state PCS exams. तो आज हम देखेंगे atmanirbhar bharat abhiyan। आत्मनिर्भर है क्या, मतलब सेल्फ रिलायंट। देखो टाइटल को समझ जाया करो, टाइटल को देख के ही समझ जाया करो कि ये टॉपिक कहना किसके बारे में जा रहा है। हर चीज रटी रटाई आप नहीं कर सकते हो, आपको अपनी सोच को बहुत एक्सपेंड करना पड़ेगा। देखो कोई यूपीएससी का एग्जाम हो, स्टेट पीसीएस का एग्जाम हो या कोई भी एग्जाम हो, उसमें कॉमन सेंस की जरूरत बहुत होती है। रटी रटाई चीजें कभी भी काम में नहीं आती हैं, वो हमेशा धोखा ही देंगी। आपको अपनी सोच को बहुत एक्सपेंड करना पड़ेगा। देखो टॉपिक में बोला क्या जा रहा है, टाइटल किसके बारे में बोल रहा है, तो आपको अपने आप ही आंसर मिल जाएंगे। हर आंसर जो होता है उसका टाइटल ही में छुपा रहता है। तो चलिए टाइम वेस्ट ना करते हुए आगे हम देखते हैं इस scheme में है क्या। देखिए नरेंद्र मोदी ने फिफ्थ एड्रेस करते हुए नेशन को एक इकोनॉमिक package दिया था, अनाउंस किया था कि 20 लाख करोड़ का इकोनॉमिक package कोविड नाइनटीन क्राइसिस के, कोविड नाइनटीन था इस वजह से 20 लाख करोड़ का package अनाउंस किया गया था, जिसका नाम है atmanirbhar bharat abhiyan। अब देखिए इसकी कॉस्ट 20 लाख करोड़ बताई जा रही है, लेकिन 5-6 लाख करोड़ ही की है, 20 लाख करोड़ नहीं है इसकी, 5-6 लाख करोड़ भी नहीं होगी, उससे कमी होगी। और government ने बोला था जो रिसेंट अनाउंसमेंट जो है इसमें इंपॉर्टेंट की सेक्टर्स को सपोर्ट किया जा रहा है, जैसे फार्मिंग हो गई, एग्रीकल्चर हो गया, इंडस्ट्रीज हो गई, क्योंकि ये सेक्टर्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। इससे अनएम्प्लॉयमेंट कम होता है, एम्प्लॉयमेंट बहुत जनरेट होता है, लोगों को रोजगार मिलेगा, इकोनॉमी बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट होएगा, हर किसी को अपना घर चलाने के लिए सपोर्ट मिलेगा। और जो आरबीआई ने पहले मेजर्स दिए थे उसको भी इसमें इंक्लूड किया गया है और सब चीजें इसमें इंक्लूड की गई हैं। अब पीएम मोदी ने बोला था कि 10% जीडीपी का इसका इंक्लूड किया जा रहा है इस इकोनॉमिक package में। उसके बाद प्राइम मिनिस्टर ने यह भी बोला था कि भैया देखो कंट्री का मेन गोल जो है वो सेल्फ रिलायंट है, मतलब हर किसी को इंडिपेंडेंट बनाना है, किसी को किसी को डिपेंड नहीं होना है। अब आप लोगों को मालूम है कि लॉकडाउन हुआ था तो उसके कारण बहुत सारे लोगों की जॉब चली गई थी, बहुत सारे लोगों को अपने जॉब से हाथ धोना पड़ गया था, और जो बहुत बड़ी बड़ी पोस्ट है, पोस्ट पे थे, उन लोगों को भी जॉब से हाथ धोना पड़ गया था। और कई लोग जो है, इसीलिए नरेंद्र मोदी ने बोला था कि भैया देखो सबको बिजनेस स्टार्ट करो, लेकिन अपने पैरों पे खड़े रहो, अपने घर चलाओ अपने दम पे, किसी को डिपेंड मत रहो। और इंफ्रास्ट्रक्चर को उसमें लेके आना, इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत डेवलपमेंट कराया जा रहा है इसमें, इकोनॉमी को डेवलप करना है, इकोनॉमी को बहुत ज्यादा ग्रो करना है, जीडीपी जितनी ज्यादा ग्रो होगी उतनी कंट्री की ग्रोथ हो जाएगी। इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करो, जम के डेवलप करो। देखो नरेंद्र मोदी ने भी यही बोला था कि भैया देखो सेल्फ रिलायंट होना पड़ेगा कंट्री को, हर किसी को अपने ऊपर ही निर्भर रहना पड़ेगा, किसी को भी डिपेंड नहीं होना है। अब फिर सेल्फ रिलायंट का मतलब क्या होता है, देखिए सीधा सीधा यही मतलब है कि भैया देखो अगर मान लो बहुत सारे लोग जो होते हैं गाड़ी चलाना भी सीखते हैं ना, तो वो दूसरे पर निर्भर होते हैं कि भैया तुम सिखाओगे तभी हम गाड़ी सीखेंगे। लेकिन ऐसा नहीं होता कि आप अपने ऊपर ही गाड़ी चलाना सीखो, आप अपने तरीके से गाड़ी चलाना सीखो। दूसरा क्या होता है कि मान लो यूपीएससी का एग्जाम है या स्टेट पीसीएस का एग्जाम है, तो किसी कोचिंग पर निर्भर मत रहो, अपने आप से पढ़ो। जब तक खुद की मेहनत नहीं होगी तब तक आप कोई भी एग्जाम क्रैक नहीं कर सकते हो, तो अपनी खुद की मेहनत से करो। तो यही सेल्फ रिलायंट है। और जितना आत्मनिर्भर होंगे उतना ही देश बहुत तरक्की करेगा, बहुत ज्यादा बढ़ेगा और इंडिया एक बहुत ही बेहतर कंट्री बनेगी जितना हम खुद पर निर्भर हो जाएंगे। हम हमेशा दूसरों पर निर्भर रहते हैं, तो ऐसा नहीं करना है, आपको खुद पर निर्भर रहना पड़ेगा। अब इसका एम देखते हैं, एम भी देखिए वही है, अब नाम ही है आत्मनिर्भर, तो एम भी इसका वही होगा कि भैया कंट्री को सेल्फ रिलायंट बनाना है, सारे सेक्टर्स में रिलायंट बनाना है, हर सिटीजन जो है वो इंडिपेंडेंट होना चाहिए, किसी को भी किसी तरह डिपेंड नहीं होना चाहिए, सबको खुद का पैसा कमाना चाहिए, बिजनेस होना चाहिए। तो ये सब इसके मेन की सेक्टर्स हैं। अब फाइव पिलर्स जो है इस atmanirbhar bharat में देखे गए हैं, वो बताए गए थे, जैसे इकोनॉमी हो गया, इंफ्रास हो गया, टेक्नोलॉजी ड्रिवन सिस्टम हो गया, वाइब्रेंट डेमोग्राफी हो गई, डिमांड हो गई। तो ये पांच की सेक्टर्स है। देखिए यूपीएससी और स्टेट पीसीएस एग्जाम्स में अगले साल इस पर क्वेश्चन पूछा जा सकता है, क्योंकि देखिए इस साल इसको लॉन्च किया गया तो अगले साल जरूर से क्वेश्चन आ सकता है, तो उसको पढ़ लेना। देखो मेन हमने आपको क्वेश्चन में बताया था, पिछले वीडियो में मैंने आपको कल बताया था कि तीन चीजें scheme में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं। एक उसको कब लॉन्च किया गया, उसको ऑब्जेक्टिव क्या है और किसके अंडर वो scheme आ रही है। बस यही तीन चीजें पढ़ लो, आपका काम हो जाएगा। एकदम बेसिक क्वेश्चन होते हैं और हम भी आपको पूरा scheme में बहुत पूरा बैकग्राउंड और ये सब नहीं बताएंगे, वो सब फालतू चीजें होती है। उसका बताने का, उसका बताने का ना ही कोई मेरा मतलब है, ना आपको कोई पढ़ने का मतलब है। तो ये बेसिक चीजें होती है, ये पढ़ लो, आपका काम हो जाएगा scheme का, क्योंकि आपके पास पढ़ने के लिए वैसे ही बहुत कुछ है, इकोनॉमिक्स है, ज्योग्राफी है, तो वो सब पे ज्यादा ध्यान दो। इस पे दस मिनट या पंद्रह मिनट दिन में दे दो, आपके लिए बहुत है। और शॉर्ट नोट्स बना लो, नोट्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। अपने हाथ के जो नोट्स होते हैं ना वो जीवन भर काम में आएंगे और वो रिवाइज करने में बहुत ही ज्यादा आसानी होती है। तो यही था लेक्चर, कल हम दोबारा नई scheme के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद। देखिए हम लोग आगे देखते हैं, इसको इस scheme को जो है वो दो फेजेस में डिवाइड किया गया है। फेज वन, इसमें कौन कौन से सेक्टर इंक्लूड किए गए हैं, जैसे कि मेडिकल टेक्सटाइल हो गया, इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, प्लास्टिक हो गया, टॉयज हो गया, जहां पे लोकल मैन्युफैक्चरिंग और एक्सपोर्ट्स को प्रमोट किया जाएगा। फेज टू जो है इसमें कौन कौन से प्रोडक्ट्स आएंगे, जेम्स हो गए, ज्वेलरी हो गया, फार्मा हो गया, स्टील एक्सेट्रा, ये सबको प्रोडक्ट को, ये सबको प्रमोट किया जाएगा फेज टू में। देखो आपको लेक्चर के स्टार्टिंग में ही बताया था कि जीडीपी का टेन परसेंट इसमें दिया जा रहा है इस इकोनॉमिक package में। अमाउंट जो है वो इंक्लूड कर रहा है पैकेजेस ऑलरेडी जो था वो जब लॉकडाउन स्टार्ट हुआ था तभी अनाउंस किया गया था, और मेजर्स आरबीआई ने पहले मेजर्स दिया गया है, अब आरबीआई द्वारा पहले मेजर्स दिए गए हैं, उसको भी इसमें इंक्लूड किया गया है। पे आउट जो है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के अंडर है, और ये प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना जो है वो कल के लेक्चर आपको पूरा बताएंगे कि क्या है ये scheme, पूरा बताया जाएगा। package जो है वो ज्यादातर फोकस कर रही है लैंड, लेबर, लिक्विडिटी और लॉस पे। तो हम सेक्टर वाइज देखते हैं। देखिए अपनी इकोनॉमी में तीन सेक्टर्स होते हैं, प्राइमरी सेक्टर होते हैं, एक सेकेंडरी सेक्टर होता है, टर्शरी सेक्टर होता है। प्राइमरी सेक्टर को आप एग्रीकल्चर सेक्टर भी बोल सकते हो, सेकेंडरी सेक्टर को सेकेंडरी सेक्टर को इंडस्ट्रियल सेक्टर भी बोल सकते हो, टर्शरी को आप सर्विस सेक्टर भी बोलते हो। तो तीन सेक्टर होते हैं अपनी इकोनॉमी में। तो एक एक करके देखेंगे कि कौन सी, कौन से सेक्टर में कितना पैसा दिया जा रहा है, क्या क्या रिफॉर्म्स लाए जा रहे हैं। तो देखिए जो मेजर्स अनाउंस किए गए हैं एग्रीकल्चर सेक्टर के लिए, मतलब प्राइमरी सेक्टर के लिए, ये बहुत ही ज़्यादा ट्रांसफॉर्मेटिव है, मतलब बहुत ही ज़्यादा इसमें चेंज आएगा, बहुत ही ज़्यादा बदलाव आएगा। और जो रिसेंट अमेंडमेंट्स जैसे E C A, A P M C, contract farming है, इसमें भी रिफॉर्म्स लाए जाएंगे, इसको भी अमेंड किए जाएंगे और आगे जाके बहुत ज़्यादा इसको ट्रांसफॉर्मेटिव बनाया जाएगा। ये रिफॉर्म जो है वो कंट्री को एक स्टेप आगे लेके जा रहा है, मतलब one nation one market, one nation one market भी आगे आने वाले लेक्चर में आपको बताएंगे, इसका ऑब्जेक्टिव है, तो सब आपको बताया जाएगा कि चीज बताएंगे। सेकेंडरी सेक्टर, इसमें क्या हुआ है, इसमें इंपॉर्टेंट जो है एमएसएमई को दी गई है इंडियन इकोनॉमी में। रुपीज तीन lakh crore collateral free loan facility MSME को दी गई है। कोलेट्रल फ्री का मतलब क्या होता है कि जब आप लोन लेने जाते हो तो आपको कुछ ना कुछ देना पड़ता है, लेकिन इसमें क्या है, कोलेट्रल फ्री है, इसमें आपको कुछ देना नहीं पड़ेगा। ये package जो है वो हेल्प करेगा जितनी इंडस्ट्री, मतलब इकोनॉमी को बूस्ट करने के लिए, जीडीपी को बूस्ट करने के लिए। जाहिर सी बात है जितनी इंडस्ट्री लगेंगी, जितना लोगों को एम्प्लॉयमेंट होगा उतनी ही जीडीपी ग्रोथ होगी, उतना ही प्रोडक्शन होगा, डिमांड बढ़ेगी, तो इकोनॉमी ऑटोमेटिक बूस्ट करेगी, सैलरीज बढ़ने लगेंगी। तो इंडस्ट्री का होना बहुत ज़रूरी है। अगर देश को डेवलप बनाना है तो इंडस्ट्री बहुत ज़्यादा लगानी पड़ेगी। इसी वजह से ये collateral free loan facility MSME को दी गई है। अब हम देखेंगे टर्शरी सेक्टर के लिए, मतलब सर्विस सेक्टर। अब इसको देखते हुए government ने एक बैलेंस अप्रोच अपनाया है ताकि जो भी कॉन्सर्न्स होते हैं, जो भी कॉन्सर्न्स हैं, उसको अच्छे से एड्रेस किया जा सके। फॉर एग्जाम्पल देखो, newly launch P P P M E Vidya programme जो है वो multi mode access digital online education के लिए बनाया गया है और ये प्रोवाइड कर रहा है यूनिफॉर्म लर्निंग प्लेटफॉर्म पूरे नेशन के लिए। मतलब क्या होता है कि किसी भी, भी बच्चे का मतलब पढ़ाई में बाधा ना आए। आप लोगों को मालूम है लॉकडाउन के कारण अभी भी स्कूल और यूनिवर्सिटीज बहुत ज़्यादा बंद चल रही हैं, तो किसी के पढ़ाई में बाधा ना आए तो इसी प्रोग्राम के माध्यम से online digital digital online digital education को प्रमोट किया जा रहा है ताकि बच्चों, बच्चे आराम से पढ़ सके, अपने घर ही में पढ़ सके और कोई भी उनको रिस्क ना हो। तो ये पूरा दोस्तों लेक्चर था। और अब हम जितनी भी इसमें schemes हमने जो भी आई हैं, जो भी नए टर्म्स आए हैं, वो सब हम आगे जाके आपको बताएंगे कि क्या-क्या टर्म्स हैं। तो ये पूरा था, तो तब तक के लिए धन्यवाद।